Panvel महानगर पालिका के अंतर्गत आज एक सौ पच्चीस नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों के साथ कोरोना संक्रमित मरीजों का कुल आंकड़ा बढ़कर चार हजार सात सौ उनतालीस तक पहुंच चुका है। वहीं एक्टिव केसों की संख्या एक हजार तीन सौ चौरानवे तक पहुंच चुकी है। ऑल is well. आज राहत भरी खबर ये रही कि आज एक सौ इकतीस लोग कोरोना मुक्त होकर डिस्चार्ज कर दिए गए और इसी के साथ कोरोना मुक्त व्यक्तियों की संख्या में हुआ इजाफा और आंकड़ा पहुंचा तीन हजार चौहत्तर। डिस्चार्ज हुए लोगों में शामिल है पनवेल से इकतालीस, न्यू पनवेल से इक्कीस, कलम्बोली से पच्चीस, कामोठे से चौंतीस, खारघर से चौबीस और तलोजा से सोलह लोग कोरोना मुक्त होकर डिस्चार्ज किए गए। दुखद घटना। बता दें कि आज दो लोगों की मौत के साथ पनवेल महानगर पालिका के अंतर्गत कोरोना संक्रमण से मृत्यु का आंकड़ा बढ़कर एक सौ दस तक पहुंच चुका है। मृतकों में शामिल है new Panvel Anand Mahal society A zero four plot number उनतालीस, पौड़ी नंबर दो कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति की मौत। Kamothe Alankapuri society plot number उनतीस ऑब्लिक चालीस सेक्टर दस कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति की मौत। तो चलिए ग्राफिक के माध्यम से समझाने की कोशिश करते हैं कि पनवेल में कहां कहां पाए गए कोरोना पॉजिटिव मरीज। बता दें कि कलम्बोली में आज चौबीस कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई। कोरोना संक्रमण से मृत्यु का आंकड़ा शून्य, रिकवर्ड केसों की संख्या पच्चीस। कामोठे में आज अट्ठाईस कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई। कोरोना संक्रमण से मृत्यु का आंकड़ा रहा एक, रिकवर्ड केसों की संख्या रही चौंतीस। खारघर में आज सत्रह कोरोना पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा दर्ज किया गया। कोरोना संक्रमण से मृत्यु के आंकड़ा रहा शून्य, रिकवर्ड केसों की संख्या रही चौबीस। न्यू पनवेल में आज चौंतीस कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई। कोरोना संक्रमण से मृत्यु का आंकड़ा रहा एक, रिकवर्ड केसों की संख्या रही इक्कीस। पनवेल में आज बाईस कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई। कोरोना संक्रमण से मृत्यु का आंकड़ा रहा शून्य, रिकवर्ड केसों की संख्या रही इकतालीस। तलोजा में आज कोरोना पॉजिटिव और मृत्यु का आंकड़ा रहा शून्य, रिकवर्ड केसों की संख्या रही सोलह। तो इसी के साथ देखा जाए तो पनवेल महानगर पालिका के अंतर्गत कोरोना संक्रमण का कुल आंकड़ा चार हजार सात सौ उनतालीस तक पहुंच चुका है। कोरोना संक्रमण से मृत्यु का आंकड़ा एक सौ दस, रिकवर्ड केसों की कुल संख्या तीन हजार दो सौ पैंतीस और एक्टिव केसों की संख्या में हुई गिरावट और आंकड़ा पहुंचा एक हजार तीन सौ चौरानवे। तो चलिए अब ग्राफिक के माध्यम से ये समझाने की कोशिश करते हैं कि पनवेल महानगर पालिका के अंतर्गत विभिन्न शहरों में कोरोना संक्रमण और एक्टिव केसों का क्या रहा ग्राफ। सबसे पहले बढ़ते हैं कलम्बोली की तरफ। कलम्बोली में कोरोना संक्रमण के अब तक कुल आठ सौ छह मामले सामने आए हैं। एक्टिव केसों की संख्या है दो सौ तिरासी। कामोठे में अब तक एक हजार कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई है। एक्टिव केसों की संख्या है दो सौ एक। खारघर में नौ सौ उनतीस कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए जा चुके हैं। एक्टिव केसों की संख्या है दो सौ अट्ठासी। न्यू पनवेल में सात सौ चौहत्तर कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए जा चुके हैं।
एक्टिव केसों की संख्या है तीन सौ पंद्रह। पनवेल में नौ सौ इकसठ कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई है। एक्टिव केसों की संख्या है दो सौ बारह। तलोजा में दो सौ उनहत्तर कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए जा चुके हैं। एक्टिव केसों की संख्या है पंचानवे। तो चलिए अब ग्राफिक के माध्यम से ये समझाने की कोशिश करते हैं कि पनवेल महानगर पालिका के अंतर्गत विभिन्न शहरों में कोरोना संक्रमण से मृत्यु का क्या रहा ग्राफ, रिकवर्ड केसों की क्या रही संख्या। बता दें कि कलमबोली में कोरोना संक्रमण से इक्कीस लोगों की मौत हो चुकी है। रिकवर्ड केसों की संख्या है पाँच सौ दो। कामोठे में अट्ठाईस लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो चुकी है। रिकवर्ड केसों की संख्या है सात सौ इकहत्तर। खारघर में ग्यारह लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो चुकी है। रिकवर्ड केसों की संख्या है छह सौ तीस। न्यू पनवेल में बीस लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो चुकी है। रिकवर्ड केसों की संख्या है चार सौ उनतालीस। पनवेल में बीस लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो चुकी है। रिकवर्ड केसों की संख्या है सात सौ उनतीस। और तलोजा में दस लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो चुकी है। रिकवर्ड केसों की संख्या है एक सौ चौसठ। तो चलिए अब डालते हैं आंकड़ों पर नजर। कुल कोविड उन्नीस टेस्ट जांच संख्या बारह हजार नौ सौ तिरालीस, कोरोना के कुल मरीज चार हजार सात सौ उनतालीस, कोरोना के एक्टिव केस एक हजार तीन सौ चौरानवे, कोरोना रिपोर्ट प्रलंबित दो सौ साठ, कोरोना पॉजिटिव से नेगेटिव का आंकड़ा तीन हजार दो सौ पैंतीस और कोरोना से मृत्यु का कुल आंकड़ा एक सौ दस। Bureau report, Navi Mumbai network.